नमस्कार आप सभी को। आज मैं गोभी आलू मटर की सूखी सब्ज़ी की रेसिपी लाई हूँ। बहुत ही आसानी से बन जाती है और बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनती है। तो चलिए शुरू करें। ठंडी के सीज़न में गोभी और मटर बहुत ही अच्छे मिलते हैं मार्केट में तो काफ़ी अच्छी बनती है ये। सब्ज़ी बनाने के लिए एक पैन गरम कर लीजिए और मैंने यहाँ पर तेल ऐड कर दिया है। ये सरसों का तेल है इसमें और आप चाहें तो रिफाइंड ऑयल भी ले सकते हैं इसकी जगह या जो आपको तेल पसंद है सब्ज़ी में वो। तो इसे गर्म होने पर यहाँ पर हम इसमें ज़ीरा और राई ऐड करेंगे थोड़ी सी और इसे अच्छे से क्रैकल होने देंगे। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा हींग। सारे इंग्रेडिएंट्स और उनकी क्वांटिटी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। और इसके बाद हम इसमें एक बड़ा कटा हुआ प्याज ऐड कर देंगे और हरी मिर्च। हरी मिर्च आप कम ज़्यादा कर सकते हैं आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग। अब इसे अच्छे से मिक्स करके हम एक से दो मिनट के लिए तेल में फ्राई कर लेंगे। और ये हल्का सा जब फ्राई हो जाएगा, उसके बाद हम इसमें जो ताज़े छिले हुए मटर हैं वो ऐड कर देंगे। तो ये मटर के दाने ऐड कर दीजिए, इसे भी मिक्स कर दीजिए अच्छे से आपस में। हम, हमें मटर और मटर, गोभी और आलू को एक साथ ही कुक करना है। तो ये जो है आलू, मैंने इसे थोड़ा सा मोटा कट कर लिया है और इसे ऐड कर दिया है और अच्छे से मिक्स कर दूँगी मैं इसे भी। और इसी के बाद हम सीधे ऐड कर देंगे इसमें गोभी। इसे मैंने थोड़े से छोटे टुकड़ों में काटा है, बहुत ज़्यादा छोटे टुकड़ों में नहीं। तो बस आलू और जो गोभी है उनके मिलते जुलते साइज़ की ही आप उन्हें कट कीजिए, ज़्यादा डिफरेंस मत रखिएगा कि गोभी बहुत बड़ी कट कर ली है और आलू बहुत छोटा सा तो वो अच्छी नहीं लगेगी खाने में भी और देखने में भी। तो बस अच्छे से मिक्स कर दीजिए सारी चीज़ों को आपस में और मिक्स करने के बाद हम इसे ढक करके कुक करेंगे लगभग पाँच से सात मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे। यहाँ इसे सात मिनट हो चुके हैं और मैंने बीच में इसे एक बार चलाया भी था तो बीच में आप इसे एक से दो बार ज़रूर चला दीजिए वरना ये कढ़ाई में लग सकती है। तो बस ये हाफ़ कुक हो चुकी है और अब हमें यहाँ पर कुछ मसाले ऐड करने हैं। तो पहले ये कूटा हुआ लहसुन मैं ऐड कर रही हूँ और अदरक। तो लहसुन और अदरक मैंने ले लिया है और उसका पेस्ट बना लिया है और उसे ऐड कर दिया है। इससे काफ़ी फ्लेवर जो होता है सब्ज़ी का वो बढ़ जाता है। अगर आप लहसुन नहीं खाते तो सिर्फ अदरक ऐड कीजिए। और यहाँ पर मैं ऐड कर रही हूँ धनिया का पाउडर सूखे मसालों में और फिर हल्दी पाउडर और इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा नमक। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कर लीजिए और इन सारी चीज़ों को आपस में अच्छे से मिक्स कर देंगे और मिक्स करके और फिर इसे हम कुक करेंगे ताकि ये सारे मसाले जो हैं सब्ज़ी के साथ बहुत अच्छे से मिक्स हो जाएं और इनकी खुशबू और फ्लेवर बहुत अच्छे से आ जाए पूरी सब्ज़ी में और सब्ज़ी भी जो है हमारी पूरी तरीके से कुक हो जाएगी। तो लगभग चार से पाँच मिनट और लगेंगे इसे बनने में। तब तक हमारे सारे मसाले और सब्जियां पूरी तरीके से पक जाएगी और मिक्स हो जाएगी आपस में। तो बस अब हम इसे क्या करेंगे, ढक करके चार से पाँच मिनट और कुक करेंगे।
बीच में मैंने इसे फिर से एक बार खोल करके चलाया था। अब फिर से मैं ढक कर के दो मिनट और इसे पका ले रही हूँ और ये दो मिनट पकाने के बाद बिल्कुल अच्छे से पक चुकी है सारी सब्ज़ियाँ। और लास्ट में बस हम इसमें गरम मसाला डाल करके इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे और बस हमारी सब्ज़ी बनकर अब तैयार है। तो गैस को स्विच ऑफ़ कर दीजिए, मसाले को मिक्स करके। और थोड़ा सा हरा धनिया कटा हुआ हम इसमें ऐड कर देंगे। बस हमारी गर्मा गर्म गोभी आलू मटर की सूखी सब्ज़ी बनकर तैयार है। इसे आप रोटी, पूरी, पराठे, चपाती या फिर किसी भी आ, आ, मोटी रोटी जैसे बाजरे मक्के की होती है ज्वार की उससे उसके साथ सर्व कर सकते हैं। बस बंद कर दीजिए गैस को। तो हमारी गर्मा गर्म गोभी आलू मटर की सूखी सब्ज़ी बनकर तैयार है। ऐसी ही हेल्पफुल और अच्छी रेसिपीज़ के लिए मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें और वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका।